Hello friends, welcome to Tech Advice channel. So दोस्तों, आज का इस वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप लोग अपना adsense में कैसे tax information भर पाओगे। बेसिकली अभी आप देखोगे कि youtube में बेसिकली पैसा उठाने के लिए सब tax information submit करना होता है। तो वो अदरवाइज़ आप अगर submit नहीं करोगे तो आपका थर्टी परसेंट tax कटेगा यूएस के रूल्स के हिसाब से। तो आ, मैं आज दिखाऊंगा कि आप अगर यूएस के आउटसाइड रीजन में बिलोंग्स करते हो तो मतलब आउटसाइड ऑफ यूएस तो आपका फिफ्टीन परसेंट tax डिडक्ट होगा आप अगर ये submit करोगे तो। तो चलिए देखते हैं कि कैसे submit करते हैं। सो, अगर ये वीडियो आप लोग फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए एंड बेल आइकन का दबाना मत भूलिएगा। सो, यहाँ पे देखिए बेसिकली adsense का मैं आ, आ, आ गया हूँ adsense का एडमिन पैनल पे। सो बेसिकली पेमेंट ऑप्शन में जाना है, पेमेंट इन्फॉर्मेशन में। तो वहाँ पे जाने के बाद आप देखिएगा देखिएगा यहाँ पे बेसिकली अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो आपका tax information का ऑप्शन आएगा, तो उसमें जाना पड़ेगा। तो मैंने ऑलरेडी एक बार यूएस के हिसाब से फिलअप किया है, तो इसीलिए मेरा थर्टी परसेंट दिखा रहा है, क्योंकि मेरा यूएस का भी कुछ ट्रैफिक होता है, मैंने कोई कुछ यूएस का ट्रैफिक के लिए किया था, हाँ, तो इसीलिए थर्टी परसेंट डिडक्ट होता है। तो मैं आज अभी दिखाऊंगा कि आउटसाइड ऑफ यूएस कैसे इसको फिफ्टीन परसेंट करते हैं। तो आ, मेरा अभी देखिए यहाँ पे मोशन पिक्चर टीवी डिफ़ॉल्ट ये सब thirteen percent thirty percent basically and copyrights default thirty percent ये सब थर्टी परसेंट है। तो आ, मैं यहाँ पे दिखा इसको कैसे थर्टी को हटा के मैं फिफ्टीन परसेंट करता हूँ, मतलब ऑटोमेटिकली फिफ्टीन परसेंट हो जाएगा। तो वो आ, मैं अभी दिखाने वाला हूँ Step By Step. तो आ, जैसे आप लोग फर्स्ट टाइम ये submit करोगे तो आप सबसे पहले क्या करोगे, आपका submit न्यू फॉर्म ये जो यहाँ पे ऊपर में है तो उसमें आ जाइएगा, यहाँ पे आप क्लिक करिएगा, ठीक है। तो submit फॉर्म में आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए स्टार्ट न्यू फॉर्म यहाँ पे दिखा रहा है कि if you start a new form your previously submitted form will be removed. So अभी मैं न्यू फॉर्म एक submit करूँगा। तो यहाँ पे कुछ uh, उन्होंने इन्फॉर्मेशन दिया, before you start a plan to take a fifteen minutes to keep your account secure, annual need to verify and etcetera like policy. तो मैं यहाँ पे स्टार्ट कर रहा हूँ स्टार्ट न्यू फॉर्म, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे स्टार्ट न्यू फॉर्म किया तो यहाँ पे बेसिकली साइन इन के लिए ये पूछेगा, S S O sign के साइन इन के लिए। तो S S O sign in मैं करता हूँ, यहाँ पे पासवर्ड मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ। करने के बाद मैं जैसे नेक्स्ट करूँगा यहाँ पे तो मेरा यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। तो बेसिकली ये लॉगिन करना पड़ेगा वेरिफिकेशन के लिए। तो मैंने यहाँ पे देखिए मेरा वेरिफिकेशन हो गया। तो अभी मेरा फॉर्म का फर्स्ट पोर्शन खुल गया। तो सबसे पहले बेसिकली यहाँ पे what type of account is, so मैं यहाँ पे बेसिकली इंडिविजुअल है। अगर आपका आपका अकाउंट इंडिविजुअल नहीं है तो आप नॉन इंडिविजुअल पे भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो बेसिकली ये इंडिविजुअल के लिए सब लोग करते हैं, तो इंडिविजुअल मैं सिलेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पे मैं उसके बाद मैं नेक्स्ट कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो जैसे मैंने यहाँ पे नेक्स्ट कर दिया, वहाँ पे मेरा सिटीजन के लिए आ जाएगा कि आप यूएस के लिए आ रहे हो और आउटसाइड ऑफ यूएस। तो आप नो कर दीजिएगा, आपका जैसा यूएस के आउटसाइड है। तो उसके बाद यहाँ पे दो फॉर्म आ जाएगा, एक तो डब्ल्यू एट tax फॉर्म का देखिए eight basically W eight B E N and W eight E C I. So basically normally W eight B E N यही फॉर्म यूज़ होगा क्योंकि ये by non U S individual and would also be use to claim tax treaty benefits. So basically हम लोग tax क्लेम के लिए कर रहे हैं, तो ये फर्स्ट वाला फॉर्म होगा, ठीक है। तो उसको मैं सिलेक्ट कर देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे स्टार्ट ये फॉर्म कर देता हूँ मैं, वो form start W eight B N form. तो जैसे मैंने क्लिक कर दिया वहाँ पे देखिए मेरा नेक्स्ट पेज खुला जाएगा, यहाँ पे एड्रेस वाला पेज खुलेगा यहाँ पे। या सो बेसिकली यहाँ पे tax आइडेंटिटी, फिर उसके बाद यहाँ पे रीजन, ठीक है, कंट्री ऑफ रेसिडेंस। सो यहाँ पे मैं इंडिया कर देता हूँ। और यहाँ पे बेसिकली फॉरेन टी I N अपना इंडिया के लिए क्या होता, इंडिया, इंडिया के लिए बेसिकली पैन कार्ड होगा, तो पैन कार्ड नंबर आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। तो यहाँ पे पैन कार्ड डाल दीजिएगा, उसके बाद आप नेक्स्ट कर दीजिएगा। नेक्स्ट करने के बाद एड्रेस वाला ऑप्शन में आ जाएगा, तो नेक्स्ट करते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एड्रेस वाला ऑप्शन आ गया। तो अभी यहाँ पे एड्रेस भरना होगा। आपका अगर पोस्टल एड्रेस सेम है तो आप इसको टिक कर दीजिएगा, तो it will be same, मतलब ये सेम हो जाएगा पूरा, ठीक है। तो इसको मैं नेक्स्ट कर दे रहा हूँ अभी फिर tax ट्रीटी के लिए। तो नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए, are you claiming reduced rate of withholding under tax treaty, yes मैं इसके लिए कर रहा हूँ कि रिड्यूस हो जाए। तो यहाँ पे कंट्री कौन सा कंट्री के लिए, मतलब अगर आप यूएस के बाहर कौन सा कंट्री के लिए, तो इंडिया के लिए मैं दे रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, इंडिया हो जाएगा। हाँ, उसके बाद यहाँ पे basically normally special rates and conditions, तो यहाँ पे सर्विसेज के लिए यहाँ पे आर्टिकल सेवन एंड पैराग्राफ वन ये होगा। उसके बाद ज़ीरो डिडक्शन, ठीक है। तो उसके बाद रीज़न ये टिक कर देना पड़ेगा। फिर मोशन पिक्चर एंड टीवी, ये भी, इसको भी आर्टिकल ट्वेल्व एंड पैराग्राफ टू ए टू ये करना पड़ेगा। विथ होल्डिंग रेट फिफ्टीन परसेंट ये होगा, ठीक है। फिर इसको टिक कर देना पड़ेगा। अदर कॉपीराइट रॉयल्टी, इसको भी मैं मुझे बारह आर्टिकल बारह पैराग्राफ टू ए इसको करना पड़ेगा फिफ्टीन परसेंट, ठीक है। तो मैं यहाँ पे टिक कर दे रहा हूँ। फिर उसके बाद ये सब मेरा हो गया, ठीक है। फर्स्ट वाला आर्टिकल बेसिकली सर्विसेज जीरो होगा और बाद बाकी पंद्रह पंद्रह, तो इसको मैं नेक्स्ट कर देता हूँ अभी। तो ये डॉक्यूमेंट रिव्यू होगा बेसिकली। तो क्या तो मेरा फॉर्म रेडी हो गया बेसिकली यहाँ पे, तो इसको मैं कंफर्म कर देता हूँ। कंफर्म करने के बाद मैं यहाँ पे नेक्स्ट करूँगा। तो नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए बेसिकली उसका कंफर्मेशन के लिए मांग रहा है कि योर सिग्नेचर, तो यहाँ पे बेसिकली येस कर देता हूँ। Yes I am the person listen listed in the signature section and I am completing this form. तो यहाँ पे अपना नाम दे देना है, ठीक है। मैं यहाँ पे ना अपना नाम दे देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे फिर नेक्स्ट करना होगा, तो मैं नेक्स्ट कर दे रहा हूँ। वहाँ पे भी फिर यहाँ पे देखिए activities and service performance in the US, यहाँ पे नो होगा बेसिकली, ठीक है, यहाँ पे नो होगा क्योंकि ये यूएस के लिए एक्टिविटी नहीं है। आ, तो यहाँ पे स्टेटस चेंज एफिडेविट या I am providing basically already. हाँ, यहाँ पे एक चीज़ है बेसिकली आप अगर ऑलरेडी submit कर चुके हैं तो यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन, अगर फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो फर्स्ट वाला ऑप्शन करना होगा, ठीक है। तो मेरा एक्चुअली ऑलरेडी submit हो चुका था पहले, तो मैं भी रिड्यूस कर रहा हूँ, तो इसके लिए मैंने सेकंड ऑप्शन डाल दिया। तो यह चेंजेस, सो यहाँ पे नेक्स्ट वाला ऑप्शन देता हूँ। यहाँ पे देखिए go paperless, I accept the paperless delivery management, basically ये पेपरलेस के लिए ऑप्शन ये देता है। फिर submit, अगर आप चाहते हो कि बाई पोस्ट में ये करना होगा, भेजना पड़ेगा, तो आप उसके हिसाब से बाई पोस्ट भी कर सकते हो। तो यहाँ पे submit हो जाएगा, देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली submit हो जाएगा। यहाँ पे हो गया submit, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक चीज़, देखिए यहाँ पे अपना रेट 15 15 15 क्लेम हो गया, ठीक है। तो आप देखिए पहले था मेरा 30%, अभी हो गया मेरा 15% एंड सर्विस के लिए 0% हो गया। तो ये था दोस्तों अगर आ, मेरा पूरा डिस्क्रिप्शन के कैसे आप लोग सब tax फॉर्म submit कर सकते हो। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो बेल आइकन का ज़रूर दबाना एंड सब्सक्राइब करना एंड कमेंट लाइक ज़रूर करना। तो thank you friend for watching this video.